बिल पास हो जाए बेशक, लेकिन जनता वोट नहीं देगी।
मजाक बनाया और क्या। जो हम वोट दे के अगर हम सेंटर पे कुछ नहीं कर सकते तो हम अपने राज्य के लिए तो चुन सकते हैं ना सरकार, वो भी हमसे अधिकार छीन लिया।
तो वो आके राज्यपाल थोड़ी हमारे काम कर देगा, का, काम तो एम एल ए ने करने हैं ना।
हम जानते ही नहीं उन्हें मनोज तिवारी है कौन, एक गवैया गवैया राजनीति करेगा क्या?
आपको पता है एल जी कौन है?
हैं?
एल जी कौन है?
एल जी का मुझे तो नाम भी याद नहीं है।
वो बी जे पी खुद चलाना चाहती है उस सरकार को, तो इसीलिए वो ये बिल लाई है कि हम ही चलाएं उस।
हम बी जे पी को ही आर एस एस के ही हैं हम, लेकिन हमने जब Kejriwal जी आए तो काम देखा तो हमें अच्छा लगा। एक तो बिजली के बिल भी ज़ीरो हो गए और सारी चीज़ें हैं, हमें ट्रांसपेरेंसी है, स्कूल काम वाम देख के ही बंदा वोट देता है। आजकल वोटर कोई पहले नहीं है, वो राजनीति चली गई जो ये करते हैं बी जे पी वाले। तब से हमारे मन से उतरते गए उतरते गए, तो फिर हम कन्वर्ट हुए, हमने फिर aam aadmi party.
Manoj Tiwari सांसद हैं, लेकिन मैं देखो हमारे इलाके में आज तक आए ही नहीं, आज तक नहीं आए। चाहे पहली बार जीते थे तब भी नहीं आए, आप सेकंड टाइम जीते तब भी नहीं आए वो तो।
लोकसभा के बाद राज्यसभा में भी केंद्र सरकार द्वारा लाया गया दिल्ली सर्विस बिल पारित हो गया है। यानी कि अब ये बात श्योर है कि दिल्ली के लोग जिस सरकार को चुनेंगे उसके पास कोई अधिकार नहीं रहेंगे। फिलहाल दिल्ली में Kejriwal की सरकार है और Kejriwal की सरकार के पास इस बिल के आने के बाद अब कोई अधिकार नहीं रहा। एक बार फिर उतरे हैं हम दिल्ली की सड़कों पर और जानते हैं दिल्ली वालों से कि अब वो कैसा महसूस कर रहे हैं कि जिस पार्टी को, जिस सरकार को उन्होंने चुन के विधानसभा में भेजा था, उनके पास अब जनता के काम करवाने के कोई अधिकार नहीं है। इस पर दिल्ली वालों की राय जानते हैं।
बी जे पी का तो रवैया शुरू से यही रहा है, एल जी को पावर देनी है, दिल्ली के मुख्यमंत्री को बिल्कुल हटाना है इन्होंने, कोई भी काम करने नहीं देना। जि, जितनी फाइलें हैं सब एल जी के पास भेज रहे हैं ये, और दिल्ली में काम करने नहीं देंगे Kejriwal को। Kejriwal जैसा सच्चा नेता नहीं है अभी तक कोई भी।
तो फिर इससे आम जनता को कैसी परेशानी?
आम जनता को बहुत परेशानी है, लेकिन निपटेंगे हमारे मुख्यमंत्री जी इनसे बिल्कुल।
अच्छा, अभी यहाँ के जो सांसद है मनोज तिवारी जी, उन्होंने भी इस बिल के पक्ष में ही वोट किया।
हम जानते ही नहीं उन्हें मनोज तिवारी है कौन, एक गवैया गवैया राजनीति करेगा क्या? हाँ, उन्हें पता क्या है राजनीति के बारे में? कोई नहीं देगी जनता वोट उनको।
सांसद होने के नाते वो आते हैं यहाँ पर?
नहीं नहीं, हमने कभी देखा ही नहीं है उनको। टीवी पे देख लेते हैं कभी कभी जब वो गवैया गाना गा रहे होते हैं, हम जानते ही नहीं उन्हें कौन है कौन नहीं है।
अच्छा, अब लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि अभी अब तो ये बिल पास हो गया है।
बिल पास हो जाए बेशक, लेकिन जनता वोट नहीं देगी, हारेंगे, सातों सीटें हारेंगे।
मेरा नाम गौरव असरी है।
गौरव, यहीं पे रहते हैं आप?
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा, अभी आप दिल्ली के जो चुने हुए मुख्यमंत्री हैं उनसे सारे अधिकार छीन के एल जी को दे दिए गए हैं। आपके काम अब आपका एम एल ए नहीं करवा पाएगा, कैसा लगा?
मैम, जब पावर ही नहीं रहेगी तो कैसे कराएंगे, कैसे कराएंगे?
एम एल ए के पास अगर पावर ही नहीं होगी तो हम उनका क्या करें? हमने वोट तो एम एल ए को दिया है ना, हमने ये थोड़ी है कि वोट बी जे पी को दिया और कोई दूसरा आ जाए, ये तो नहीं हो सकता ना। जो एम एल ए है वही तो करेगा हमारा काम।
हाँ।
ये
तो अभी आप काम किससे करवाएंगे अपने? कैसे होंगे आपके काम?
हमारे काम हो ही नहीं पाएंगे। ये वो आके राज्यपाल थोड़ी हमारे काम कर देगा, का, काम तो एम एल ए ने करने हैं ना।
यहाँ के जो सांसद है मनोज तिवारी जी, हाँ, उन उन उनके पास जाएंगे, सुनते हैं वो आते हैं?
हाँ नहीं जी, मनोज तिवारी की आज तक शकल तो देखी नहीं हमने।
मैम वो तो कभी दिखा ही नहीं हमें, कभी नहीं देखी, कभी शक्ल नहीं देखी हमें, टीवी में ही देखते हैं बस।
मनोज तिवारी की नहीं, मनोज तिवारी की शकल तो देखी नहीं है, टीवी में नजर आते हैं।
गाना वाना गाते हैं जो अच्छा गाते हैं थोड़ा।
उन्होंने भी तो इस बिल के फेवर में ही वोट किया है।
हाँ मैम वो गाना वाना अच्छा गाते हैं, उनको पता तो है नहीं पब्लिक की प्रॉब्लम्स, क्योंकि कभी आए नहीं हमारे बीच में।
अगर उन्होंने वोट किया तो वो गलियों में घूमे ना, हमारी
हाँ
नहीं
समस्याएं सुने, फिर हमारी समस्याएं सुने।
हाँ, नहीं आते मनोज तिवारी कभी भी?
हमने देखा ही नहीं उनको, हमने देखा ही नहीं, हमने सड़क पे भी नहीं देखा,
नहीं, कभी नहीं आए।
मैम अभी ये गली देखिए आप, देखो कितनी गंदी हमारी
बाहर मेन रोड पे भी नहीं देखा।
आगे देखा
गली है और टूटी हुई है, सीवर का पानी आता है।
हाँ हाँ
अब इस समस्या के लिए हम एम एल ए के पास ही जाएंगे या काउंसलर के पास जाएंगे, अब करा करा ही नहीं पाएगा, उनका पावर ही नहीं बची।
हाँ हाँ हाँ, अब तो एम एल ए आपका काम करवा नहीं पाएगा, तो दिल्ली की जनता परेशान होगी अब।
परेशान, बिल्कुल परेशान होगी, बिल्कुल होगी। अब हम एल जी के पास तो जाएंगे नहीं, एल जी के पास तो इसके लिए नहीं जाएंगे ना, हमारी गली टूटी हुई है, पानी सीवर का।
हाँ आंटी, आपको पता है एल जी कौन है?
हाँ है एल जी का मुझे तो नाम भी याद नहीं है।
एल जी कौन है? नाम भी याद नहीं आपको। आप लोकल एम एल ए को जानते हैं?
हाँ जी, हाँ उन्हीं से काम करें, उन्हीं के ऑफिस में जाते हैं, उन्हीं से काम करें।
हाँ, उन्हीं से सारे काम करवाते हैं।
जब उनके अधिकारी नहीं है तो उनके ऑफिस में जाके क्या करेंगे हम?
तो फिर इलेक्शन में इतना पैसा क्यों खर्च खर्च करवाया?
नहीं नहीं, हमने वोट क्यों दिया फिर?
ये जनता का ही पैसा है ना जिससे इलेक्शन होते हैं।
फिर हमके वोट लेते क्यों हैं? अगर ऐसा ही है तो वोट वोट का अधिकार ही क्यों देते हो?
वोट देते ही क्यों है फिर? हमारा टाइम क्यों वेस्ट किया? अपना जो पावर थी सारी वो क्यों खर्च की?
हाँ
इतना महंगाई बढ़ा देते हैं,
जो इतना पैसा
हाँ
इतना महंगाई बढ़ा देते हैं, बताओ कहाँ से गरीब आदमी तो और मर रहे हैं,
इलेक्शन में इतना पैसा खर्च होता है,
हाँ
क्या खाएंगे गरीब आदमी।
यहाँ काम कैसे करवाएंगे?
जी।
नहीं, इलेक्शन में करोड़ों रुपया खर्च देते हो और उसका
किसी की पेंशन है, किसी का कुछ है, तो कैसे होगा?
तो इलेक्शन तो Delhi वालों के लिए ही करवाया था ना, तभी तो एक मुख्यमंत्री चुन के आया उसके बाद।
हमें मिलता क्या है? नहीं, मुख्यमंत्री चुनने आने के बाद उसका अधिकार क्यों छीन रहे हैं?
हाँ
आधार अधिकार नहीं छीनना चाहिए ना,
बाहर
नहीं,
अधिकार तो गलत है।
दिल्ली से बाहर तो इतने अधिकार है मुख्यमंत्री को, और यहाँ जो थे उनके वो भी छीन लिए।
एल जी के पास अधिकार नहीं होना चाहिए।
जी बिल्कुल, ये भी बात सही है कि दिल्ली के बाहर अधिकार हैं और दिल्ली के, हाँ हम्म
नहीं नहीं गलत, बहुत बहुत अधिकार है दिल्ली का बाहर, लेकिन दिल्ली में जो अधिकार दिए गए थे मुख्यमंत्री से वो भी इन्होंने छीन लिए है, गलत किया है ये।
ये Delhi वालों के साथ छल
हाँ ये
चुनी हुई सरकार जो है वो अब
किया गया है,
हाँ वो
कुछ नहीं कर पाएगी।
ये बहुत बड़ा धोखा है।
कोई क्या कर पाएगी, बिल्कुल
दिल्ली वालों के साथ ये धोखा
धोखा किया दिल्ली वालों
धोखा हुआ, बिल्कुल धोखा हुआ।
है।
मनोज तिवारी जी को वहाँ बोलना चाहिए था लोकसभा में, लेकिन उन्होंने इसके फेवर में मतदान, आप जनता की नहीं सुनी।
हाँ हाँ, उन्होंने पार्टी की सुनी, जनता की नहीं देखी।
हमने तो कभी आज तक उनकी शक्ल भी नहीं देखी।
ना देखा ही नहीं।
तो दो हज़ार चौबीस में फिर से चुनाव है।
हाँ वो देख लेंगे फिर जब होगा <laughs> तब आएंगे, तब तब हिसाब कर लेंगे मनोज तिवारी जी से।
मुझे तो मुझे तो ये था कि चुनाव को रोक ना देंगे,
हाँ जी।
हमने तो टीवी में देखा है उनको, हमने तो टीवी में देखा है
मुझे तो ये कि चुनाव को रोक भी दे तो हमें ये भी नहीं पता कि ये लोग चुनाव करवाएंगे भी नहीं, हमें ये पता।
अच्छा, केंद्र सरकार आप कह रहे हैं कि चुनाव
उनको, टीवी में।
हाँ जी हाँ, मुझे तो ये भी था चुनाव करवाएंगे, हमें तो ये भी डाउट है।
रुकवा दे। अच्छा,
कहीं ये विधानसभा का कुछ ये चाहते हैं कि विधानसभा जो बनी हुई है
हाँ जी,
हाँ,
इसको ये सिर्फ एल जी के अंडर में ला के छोड़ देंगे, ये भंग कर देंगे विधानसभा।
फिर जनता का क्या होगा, आप कहाँ जाएंगे?
कहाँ जाएंगे हम, एल जी के पास तो जा नहीं सकते, हमारी कहाँ पावर है एल जी के वहाँ अंदर जाके बात कर सके।
हाँ हाँ,
हम तो एम एल ए साहब के पास
पहले लोगों से
क्या लगता है
जाते हैं।
टाइम ले फिर जाए हम
क्यों सेंटर गवर्नमेंट ऐसा कर रही है
कोई ना कोई वजह तो है इनको भंग कर, इसको असत्ता में आने के लिए, क्योंकि आम
सत्ता में आने के लिए?
अपनी सत्ता में आने के लिए। उन्हें डर है,
आम पार्टी जो है ये तीन बार आ चुकी है,
हाँ हाँ जी, हाँ जी,
आपकी पार्टी से उन्हें डर है, बस और कुछ नहीं है।
इसलिए इन्होंने जो किया है ये एक षड्यंत्र रचा है इन्होंने, मोदी सरकार ने षड्यंत्र रचा है कि इसको फेल करने के लिए।
हाँ, दिल्ली सरकार के लिए अब कामकाज कराने तो और मुश्किल हो जाएंगे, और जनता को कैसे समझाएगी दिल्ली सरकार कि हमारे पास अधिकार ही नहीं है तो हम जनता के काम कैसे करवाएं, बताएं।
हाँ बिल्कुल गलत किया है ये, बहुत ज़्यादा गलत किया है ये, क्योंकि उनके पास अधिकार ही नहीं है। जब अधिकार ही छीन लिए गए हैं, एक वो एक समझ लो कि एक चपड़ासी को भी पोस्टिंग नहीं कर सकते ना उसके तबादला कर सकते हैं।
हम्म, हाँ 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 हाँ
इतनी पावर इन्होंने छीन लिया कि एक चपड़ासी होता है उसकी उसके एक अफसर कहाँ से डरेगा जब चपड़ासी इधर उधर से ट्रांसफर नहीं कर सकते।
हाँ,
बहुत गलत किया है ये।
कैसा प्रभाव पड़ेगा दिल्ली वालों पर?
बहुत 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 गलत, बहुत
लगेगा, एक मजाक बनाया हमारा, मजाक बनाया।
बहुत गुस्से में
और क्या, जो हम वोट दे के अगर हम सेंटर पे कुछ नहीं कर सकते तो हम अपने राज्य के लिए तो चुन सकते हैं ना सरकार। वो भी हमसे अधिकार छीन लिया तो इलेक्शन का कोई फायदा नहीं, इलेक्शन का कोई फायदा नहीं है, इसको बंद कर दिया जाए।
थोड़ी है इलेक्शन कराओ ही मत।
फिर करते वो हमारे पे बोझ डाल देते हैं। नहीं, पहले वोट डलवाते फिर वो जो खर्चा तो वो पब्लिक पे डाल देते हैं। ये तो हमारे साथ धोखा ही है और क्या है, पब्लिक का धोखा है ये तो।
मुख्यमंत्री से ज्यादा पावर ना आज एक छोटे से अधिकारी के पास है। छोटा सा जो अफसर है ना उसके पास ज्यादा पावर है, मुख्यमंत्री से ज्यादा है। जो अब केंद्र सरकार ने उसको ज़्यादा पावर दे दी है। अब हम हम तो पैरालाइज हो गए, हम तो किसी के पास जा नहीं सकते, हम तो नेताओं से ही काम कराएंगे ना अपना, हम तो एम एल ए से ही कराएंगे।
तीन बार की चुनी हुई केजरीवाल सरकार है दिल्ली में, अब अधिकार नहीं रहे तो अगली बार वोट आप केजरीवाल को ही देंगे?
हाँ जी,
हम तो देखो काम करने वाला तो केजरीवाल को ही देंगे, लेकिन अधिकार जब छिन रहे हैं, जब ऐसा हो रहा है, बीजेपी को तो हम बिल्कुल निगलेक्ट ही करेंगे, हम तो बिल्कुल अगेंस्ट है।
अच्छा, दो हज़ार चौबीस में है लोकसभा चुनाव, उसमें
अभी जैसे उसमें भी हम केजरीवाल को ही देंगे वोट, केजरीवाल को, अब बीजेपी को नहीं देंगे। अच्छा। क्योंकि बिल्कुल नेगेटिव कर दिया इन्होंने, बीजेपी ने हमारे दिमाग में बिल्कुल नेगेटिव इमेज बना ली है।
यहाँ के सांसद से नाराजगी है आपकी, मनोज तिवारी से?
हाँ जी बिल्कुल, सांसद जब देखा ही नहीं है तो नाराजगी क्या होगी, जिसको शकल से नहीं देखा तो क्या देखेंगे हम?
देखा हमने उनका तो आज तक शकल नहीं देखा, टीवी में देखते हैं हम तो उनको।
अच्छा, यहाँ नहीं अच्छा ठीक है।
ना, कभी नहीं देखा।
मैम अमित शाह जी बोल रहे हैं जब सुपारी जैसी पार्टी, तो मतलब उनके मन में डर है ना छोटी सुपारी जैसी पार्टी के लिए, तो इसीलिए अधिकार छीन रहे हैं सारे। और राघव चड्ढा जी को अब सस्पेंड कर दिया।
जब हमें अच्छा लगा था केजरीवाल जी का काम तभी तो तीन बार वोट दिया दिल्ली वालों ने।
केजरीवाल का काम सही है इसलिए?
सही, बहुत सही है। एक एक छोटे छोटे बच्चे को भी पता है कि उन्होंने बहुत काम किया है छोटे बच्चों के लिए। स्कूल हो, हॉस्पिटल हो, हॉस्पिटल में इतनी फैसिलिटी है कि हम अच्छे मीडियम तरह के लोग भी आराम से हॉस्पिटल में जाते हैं, अपने सारे टेस्ट करवा के आ जाते हैं फ्री में।
फ्री में।
हम भी सोचते हैं कि हम इसका फ़ायदा क्यों ना लें। तो फिर
जो बन गए वो प्राइवेट स्कूलों से भी अच्छे बन गए हैं। हाँ, प्राइवेट स्कूलों, अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं उनकी मिसेज भी आई यहाँ पर, सारा देख के गई हैं, स्पेशल आए वो, तो इसका मतलब काम किए हैं तब भी बाहर विदेशों में भी नाम है ना। तो यही तो इनको दर्द हो रहा है ना पेट में कि ये, ये काम क्यों ठीक कर रहे हैं।
क्या क्या डर है? क्या
वही डर है कि ये काम कर रहे हैं और काम करेंगे तो आगे भी बढ़ेंगे, पीएम लेवल पे भी जाएंगे, सीएम से आगे पीएम भी बनेंगे।
बढ़ेंगे,
तो यही इन्हें डर है कि हमारे टक्कर में कोई ना आए।
क्या लगता है जन, जनता है इस मूड में पीएम बनाने के लिए केजरीवाल?
जनता तो है, देखो काम को देख के तो है, लेकिन जब पावर छीन रहे हैं और सारी बातें हो रही हैं तो फिर जनता भी थोड़ी कंफ्यूज तो होगी उस बात के लिए। लेकिन हम तो वोट देंगे, हम तो केजरीवाल को ही देंगे।
हमेशा वक्त एक जैसा तो रहता नहीं, वक्त तो चेंज होता है, इनको इतनी बड़ी सीट पर बैठ के ये सोचना चाहिए कि वक्त तो कभी ना कभी चेंज होगा। अपना वो खराब कर रहे हैं, अपनी छवि खराब कर रहे हैं।
ओछी राजनीति है ये, ये राजनीति ओछी है, ये ये ओछी राजनीति है, इसमें केंद्र की ओछी राजनीति है, ये ठीक नहीं है। ये काम नागरिक परेशान होना ये गलत बात है। ये
ऐसे क्या लगता है, ऐसा करके केंद्र अपनी पैंट बना लेगा, दिल्ली में
नहीं बना
नहीं नहीं बिल, बिल्कुल नहीं बनेगी ये, इससे
वोट वोट बढ़ जाएंगे?
बिल्कुल अपनी और इमेज खराब कर रहा है।
खराब ही होगी, इमेज खराब होगी।
हम पहले कट्टर बीजेपी थे, पहले कट्टर बीजेपी थे।
अच्छा, पहले
मेरे दादाजी पच्चीस साल निगम पार्षद रहे हैं सदर बाजार से, रामलाल असड़ी जी।
अच्छा
और हम बीजेपी को ही, आर एस एस के ही हैं हम।
अच्छा,
लेकिन हमने जब Kejriwal जी आए तो काम देखा तो हमें अच्छा लगा। एक तो बिजली के बिल भी ज़ीरो हो गए और सारी चीज़ें हैं, हमें ट्रांसपेरेंसी है, स्कूल काम वाम देख के ही बंदा वोट देता है।
पानी का बिल भी नहीं आता गरीब लोगों के लिए, तो पानी का बिल।
आजकल वोटर कोई पहले नहीं है, वो राजनीति चली गई जो ये करते हैं बीजेपी वाले। तब से हमारे मन से उतरते गए उतरते गए, तो फिर हम कन्वर्ट हुए, हमने फिर aam aadmi party में।
वोटर होने के नाते मैं ये देखता हूँ कि हम ठगे हुए महसूस होते हैं कि हमको अगर कोई काम करवाना है अपना, तो हम अपने मुख्यमंत्री जी या अपने एम एल ए को हम नहीं कह सकते, हमें डायरेक्ट एल जी के पास जाना पड़ेगा। तो हम अपने काम कैसे करवाएंगे? अगर मुझे कुछ काम है मेरे प्रति, मेरे फैमिली के प्रति या मेरे क्षेत्र के प्रति, तो मैं वो काम कैसे करवाऊँ? तो मैं अपने आप को इस समय ठगा हुआ महसूस हो कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा।
क्या लगता है केंद्र सरकार क्यों ऐसा बिल लेकर आई जिससे दिल्ली के मुख्यमंत्री की सारी पावर्स निरस्त हो गई?
जो कि वो इसलिए भी लेकर आई है जो कि वो इस सत्ता में आना चाहती है, सब काम अपने अंडर लेना चाहती है। वो दिल्ली सरकार में aam aadmi party की सरकार है, पर वो चाह कर भी नहीं है, वो बीजेपी खुद चलाना चाहती है उस सरकार को, तो इसीलिए वो ये बिल लाई है कि हम ही चलाएं उसको जैसे भी करके हो।
क्या लगता है ऐसा बिल लाकर वो अगर मुख्यमंत्री के अधिकार छीन कर वो जनता से वोट पा लेंगे?
वोट तो नहीं पा पाएंगे, नहीं ले पाएंगे, बट उनकी एक साजिश है, चाल है, पर वोट तो नहीं पा पाएंगे वो। तो वो हारेंगे वो सब। जब आएगा, जब दो हज़ार चौबीस आएगा, इलेक्शन का टाइम आएगा, तब दिल्ली की जनता उनको अपने आप बता देगी कि उनकी ताकत क्या है और वो क्या कर सकते हैं।
आप एक वोटर होने के नाते कैसे देखते हैं इस बिल को?
देखो ये एक बिल, ये अब जैसे हम सीनियर सिटीज़न हैं, सारी पावर्स अगर आप एलजी को ही दे देते हैं तो चीफ मिनिस्टर का फ़ायदा ही क्या है स्टेट में। तो हम अगर कोई काम कराना चाहेंगे चीफ मिनिस्टर के पास तो तो एलजी के पास जाना पड़ेगा। एलजी हमारी सुनेगा नहीं, क्यों सुनेंगे हमारे?
हम्म
आप तो कहेंगे एलजी के पास जाओ, एलजी से मिलने के लिए, तो फिर बड़ी मुश्किल वाली बात है।
हम्म मतलब ये अधिकार क्षेत्र मुख्यमंत्री का होना चाहिए।
होना तो जरूरी है, वो मुख्यमंत्री को पावर तो होनी चाहिए ना, बिल्कुल ही पावर छीन लो तो क्या फ़ायदा मुख्यमंत्री का, हटा ही दो फिर।
हाँ, ठीक है। अच्छा, ये तो रही विधानसभा की बात। अभी यहाँ के जो सांसद हैं, लोकसभा के सांसद, चाहे वो गौतम गंभीर हो, मनोज तिवारी हो, उन्होंने भी हाँ पक्ष में ही वोट किया है इस बिल के।
हमारे मनोज तिवारी हैं, पर देखो अगर मनोज तिवारी सांसद हैं, लेकिन मैं देखो हमारे इलाके में आज तक आए ही नहीं वो, आज तक नहीं आए।
अच्छा,
चाहे पहली बार जीते थे तब भी नहीं आए, आप सेकंड टाइम जीते तब भी नहीं आए वो। तो
फिर भी जनता उन्हें वोट कर रही है।
बताओ आप क्या करें। अब दोनों बार दोनों आज तक हमने उनको देखा ही नहीं कि कभी विजयनगर में आएंगे वो।
अच्छा, दो हज़ार अभी अभी जो अच्छा अभी अभी दो हज़ार चौबीस में फिर से चुनाव है, ये बिल पारित हो गए हैं, जनता की नाराजगी आपको लगता है जनता फिर से उन्हें वोट करेगी?
देखो जनता, हम तो इनको वोट नहीं देंगे मनोज तिवारी को, साफ बात है, क्योंकि वो हमारे इलाके में आज तक आई नहीं है, वो ना उन्होंने कोई काम कराया हमारे यहाँ।
अब Delhi वालों को क्या प्रॉब्लम आएगी? जैसे आपको कोई भी काम करवाना पहले तो आप अपने मुख्यमंत्री
या हमारे नहीं, जैसे हमारे अखिलेश एम एल ए हैं आपके, सारा काम करा रहे हैं हमारे इलाके में।
जी अच्छा,
हम तो जरूर उनको वोट ही देंगे, जो हमारे इलाके का काम कराएगा उसको वोट देंगे, चाहे कोई भी हो।
तो, तो दिल्ली की जनता से हमने बातचीत की और जाना कि कितना रोष है कि दिल्ली की जनता ने जिस पार्टी को, जिस सरकार को चुन के विधानसभा में भेजा है और अब उस सरकार के पास कोई अधिकार नहीं रहेंगे, केंद्र सरकार का दखल है दिल्ली की एडमिनिस्ट्रेशन में और जिसके चलते ये दिल्ली सर्विस बिल लाया गया है, उस पर लोगों की राय हमने जानी। लोग बेहद नाराज़ हैं, निराश हैं और उनको लग रहा है कि अब उनके वोट का महत्व जो है वो इस बिल के आने के बाद बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। कैमरामैन राहुल सिंह के साथ Simran Kaur, T V nine digital, Delhi.